हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चीज या एक ऐसा आर्ट वर्क बना के दिखाने वाला हूं जो देखने में जितना ज्यादा सुंदर, जितना ज्यादा अट्रैक्टिव है, उससे कहीं ज्यादा इजी है गाइस उसको बनाना। जी हाँ गाइस, इवन एक बच्चा जो है वो भी उसको जो है इजीली बना सकता है। और गाइस ये जो आर्ट वर्क है वो बनाने के लिए हमारे को सिंपल सी दो तीन चीजों की यहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। एक गाइस हमारे को चाहिएगा कुछ इस प्रकार का spray paint, और इसके अलावा गाइस इस तरीके की जो व्हाइट कलर की शीट आती है उसकी हमारे को जरूरत पड़ेगी। और एक ये MDF का बोर्ड जो है मेरे पास में पड़ा था, मैं इसको यहाँ पे यूज करने वाला हूँ। अगर आप लोग चाहे तो और कोई सा कार्डबोर्ड जो है यूज ले सकते हैं। और गाइज इसके अलावा मेरे पास में कुछ इस प्रकार की जो शीट्स आती है ना, ये भी मेरे पास में पड़ी है, दिखने के अंदर पूरा व्हाइट कलर की है। तो गाइज इसके ऊपर भी हमारा जो आर्ट वर्क हम बनाएंगे वो देखने में बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लगेगा, क्योंकि गाइज हम यहाँ पे जो है ब्लैक कलर का paint यूज करने वाले हैं, spray paint जो आता है, और जो कि व्हाइट कलर के ऊपर बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। गाइस इनके अलावा जो मेन चीज़ है जिससे हमारा आर्ट वर्क हम लोग जो है आज बनाने वाले हैं, वो भी हम लोग यहाँ पे लेने चलते हैं। तो गाइज ये होगी हमारे पेड़ की दो छोटी छोटी टहनियाँ, और इनका यूज करके गाइज आज हम जो है एक बहुत ही सुंदर सा आर्ट वर्क बनाने वाले हैं। तो इनको एक बार मैं रख देता हूँ इधर साइड में। और गाइज हमारा जो आर्ट वर्क है वो हम लोग जो है घर के अंदर सजा के रख सकें, इसीलिए गाइज हम लोग जो है इस तरीके की MDF जो कार्डबोर्ड आता है उसका यहाँ पे यूज कर रहे हैं, ताकि इसको जो है हम सही से इसके ऊपर यहाँ पे चिपका के इसको बाद में हम लोग जो है अपने घर वगैरह में जो है सजा के रख सकते हैं। बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव, बहुत ही ज्यादा सुंदर गाइज ये लगेगा। और इसीलिए दोस्तों मैं इसको जो है थोड़ा इसके ऊपर यहाँ पे चिपका लेता हूँ कुछ इस तरीके से फोल्ड करके, ताकि गाइज जो painting वगैरह आती है ना, हम लोग कई बार मार्केट वगैरह से भी खरीदते हैं, ये सेम उसी की तरह गाइज हमारे को दिखेगा। तो गाइज अब हमारी ये जो शीट है इसके ऊपर हमने चिपका के रेडी कर ली है। और अब जस्ट हमारे को क्या करना है कि हमारा ये जो पेड़ की छोटी छोटी टहनियां हम लोग तोड़ के लाए थे ना, इसको इस तरीके से जो है यहाँ पे रखना है। इस तरीके से यहाँ पे इसको हम रखेंगे। और एक गाइज मैं इसके ऊपर जो है बनाने वाला हूँ, और एक ये वाली जो टहनी थी इसको भी इसके ऊपर ऐसे रखेंगे हम लोग। तो गाइज अब हमारे को क्या करना है, हमारा ये जो spray paint आता है इसको जो सिंपली हमारे को जो है इसके ऊपर यहाँ पे स्प्रे कर देना है।
तो गाइस spray हमने कर लिया। अब इन दोनों को जो है थोड़ी देर के लिए हम जो है ऐसे ही रहने देंगे ताकि जो हमारा जो paint था थोड़ा बहुत यहाँ पे सूख जाए। तो थोड़ी देर बाद में गाइस इसको जो है हम लोग यहाँ से हटाएंगे। अभी हम लोग जो है इनको यहाँ पे हटा के देखते हैं। वाह, एक बार इसको हटाते हैं। वाह यार गाइस, देखा आपने कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव हमारा जो art वर्क है वो यहाँ पे बन के निकला है, देखिए। तो गाइस हमारी जो art वर्क है उसको थोड़ा और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हमारे पास में ये जो वाटर कलर आते हैं ना गाइस, इसके अंदर ये जो व्हाइट कलर आता है उसका यूज़ करके हम जो है थोड़ा इसकी जो डिटेलिंग वगैरह है वो और थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे कर देंगे, ताकि हमारी जो ये जो art वर्क है, जो painting है वो और ज़्यादा अट्रैक्टिव यहाँ पे लगे। तो इसका यूज़ करके ना इसको थोड़ी डिटेलिंग में डाल देता हूँ इसके अंदर। तो अब देखिए गाइज फाइनल जो टच है वो देने के बाद में हमारे जो art वर्क है ये देखिए, ये जो है थोड़ा ग्लोसी वाली जो शीट आती है ना इसके ऊपर हमने बनाया, ये और थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है मेरे को तो। और ये हमने जो हमारा सिंपल जस्ट जो वाइट कलर का जो चार्ट पेपर आता है उसके ऊपर हमने बनाया, और देखिए कितने ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे हैं यार, वाह। तो गाइज हमारी ये जो art वर्क है इसको जो है spray painting भी बोला जाता है। spray painting का यूज़ करके भी लोग जो है बहुत ही अच्छे अच्छे जो है इस तरीके के art वर्क बनाते हैं। और हमने गाइज जस्ट सिंपल सी दो टहनियों का यूज़ करके ये जो चीज़ है यहाँ पे बनाई है। अगर आप लोग चाहें तो आप भी जो है इस तरीके का जो चीज़ है वो अपने घर पे ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ईजी है और इसके थ्रू गाइज कितनी ज़्यादा अट्रैक्टिव चीज़ें ये देखो आप लोग जो है अपने घर पे बना सकते हैं। सो I hope guys आपको जो है वीडियो के अंदर कुछ नया देखने को मिला होगा, कुछ इंटरेस्टिंग सा देखने को मिला। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो उसको लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। और मिलते हैं दोस्तों हमारे इसी टाइप के किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।